नमस्कर दोस्तो मैं हूँ आर्ति प्रजापती आर्ति प्रजापती यूडूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तो दिवाली का पर्वा है आप सभी को धेर सारी सुपकामना है आपको और आपके परिवार को मेरे और मेरे परिवार की ओर से बहुत सारी सुपकामना है आप आने वाले नई यर में बहुत सारी सफलता अर्ज करो और अपनी जो लक्ष है उस गोल को आप पूरा करो और अपनी परिवार का नाम रोसन करो यही मेरी सुपकामना है और दुस्तों साथ में एक संदेश भी आपको देना है कि जिस तरीके से हम जो दीवाली का परवा होता है तो हम लोग क्या करते हैं घर की सापसफाई करते हैं घर में रंग रोगान करते हैं घर को डेकोरेट करते हैं तो उसी दर से हमें हमारे मन की भी सापसफाई करनी हमारे मन में भी बहुत सारे कच्रा पड़ा होता है हमारे मन में भी बहुत सारे धूल जमी हुई होती है काई लोगों के साथ पूरे साल में अच्छे पूरे अनुभव रहते होते हैं किसी के साथ अच्छे रिलेसंसिप रहते हैं तो किसी के साथ क्या होता है कभी ना कभी कु पुछी इस तरीके से होते हैं तो ना आपका कसुर होता है ना सामने वाली का कसुर होता है और मिसंडरस्टेंडिंग की वज़े से दोनों तरब से क्या होता है गलत फ्यमिया पैदा हो जाती है और उसकी वज़े से जिस्तों में बहुत सारी धरा रहा जाती है तो उन धरारों अगर खत्म करना है तो इस परवा पर ही सभी लोग खत्म करते हैं हमारी यह तो दीवाली का जो परवा होता है वहां पर ऐसा होता है कि अगर कोई रूठा है तो उसे मना लेते हैं तो दोस्तों अगर आपके मन में भी कहीं कोई दूल जामी हुई है किसी दिस्ते को लेकर या अपनी दोस्तों के लेकर या फिर अपनी परिवार के कुछ लोगों से लेकर तो उन सबी धूल को साप कर देना और अपने मन को भी बहुत अच्छे से सजा लेना ताकि हमारा मन भी बहुत अच्छा लगे जिस तरीके से हम अपना घर डेकोरेट करते न हम भी चाहते के हमारा गर बहुत अच्छा लगे तो उसी तरीके से जो मन होता है न वो हमारे बड़ी का गर है तो हमारे बड़ी का जो एक कमरा होता है उस कमरे की उस कमरे को हम मन कहते हैं तो उस कमरे की भी सफाई करते रहना और हा दूस्तों आगे अभी आपको बहुत सारी स इस बात को हम भुलेंगे नहीं और हाँ अपने दोस्तों के साथ मिलेंगे अपने रिष्टेदारों से मिलेंगे लेकिन हाँ सोसेल डिस्टेंस चारी रखेगा ताकि कोरोना जैसी महामारी का हम सामना कर सके अभी तक तो हम लोग नहीं सामना किया है लेकिन इस तेवहार में भ दमी होई दुल को निकाल दीजीएगा अपने मन के कमरे को डेकोरेट कीजीएगा और हां आने वाली जो एक्जाम है आपके लिए जो बहुत ही सिलिबस बहुत ज्यादा होता है तो क्या होता है कि उस टाइम पर हम प्रिपेरिजन नहीं कर पाते हमें कुछ राष्टा नहीं दिखता है कि इतनी स्वाट टर्म में हम कैसे इतना सारा सिलिबस बुरा करेंगे तो दोस्तों अभी से ही आप लगे रहें और ऐसा वेट ना किज और आगे जब फॉर्म आए तब आपकी सिर्फ प्रैक्टिक से बाकी रहें इस तरीके से प्रिपेरिजन जारी कर दीजेगा चले दोस्तों आज के लिए बस यही संदेश देना था इसलिए आपसे इस तरीके से वीडियो से पहली बार आपकी सामने आ रही हूँ तो दोस्त तो मिलते हैं फिर कभी थेंक यू